हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने पुराने से पुराने डिलीट हुए वीडियो को वापस कैसे ला सकते हैं दोस्तों ये जो तरीका मैं आपको बताऊंग उसके लिए आपको एक भी application को download नहीं करना है सारा का सारा काम आपके phone से ही मैं करके दिखाने वाला हूँ तो दोस्तों अगर आपका भी कोई video आज delete हुआ है कल delete हुआ था या फिर कितना भी पुराना video delete हो चुका है अगर आपने भी कोई video को गलती से delete कर दिया है और आप उसे दुबारा से वापस पाना चाते हो तो मेरे भाई इस video को आप पुरा ध्यान से देखिए क्योंकि जो चीज़े मैं आपको बताऊंगा वो आपको अच्छे से समझनी है तब ही आप अपने पुराने से पुराने delete वीडियो को दुबारा से अपने फोन में वापस पासकते हो लेकिन अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए यहाँ पर क्लिक करिके अपने दोस्तों के साथ सेर करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर लीजिए सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पर एक घंटी आएगा इसको दबा के all पे ज़रूर से प्रेस करिए ताकि आगयान वाले वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं तो दोस्तों इसके लिए जो है सभी के फोन में एक application होता है photos नाम से यह सभी के फोन में जो है default रूप से download होता है यानि यानि सभी के फोन में यह पाया जाता है तो अपनी वीडियो को दुबारा से वापस पाने के लिए आपको जो है इस पर ही क्लिक करना होगा इस पर क्लिक करने के बाद ये देखी ये अपडेट माँगना है क्योंकि मैं पिछले काफी दिनों से इसको अपडेट नहीं किया हूँ तो मैं इसको बैक कर देता हूँ इसके बाद आपको जो है नीचे की साइड में देख सकते हो यहाँ पर एक काफी सारे उप्सन मिलेंगे तो यहाँ पर जो है आपको लाइबरेरी वाले उप्सन पर क्लिक करना है लाइबरेरी वाले option पर click करने के बाद आपको उपर की side में काफी सारी option दिखाई देंगे तो यहाँ पर आपको यह जो trash का option है दोस्तो इसी पर ही आपको click करना है अब यह दोस्तो यह खुल चुका है खजाना जितने भी आज से पहले मैंने videos को delete किया है वो सारे के सारे मेरे video यहीं पर है save हो चुके हैं और आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि आज से 60 दिन पहले आपने जितना भी video delete किया होगा वो सारे के सारे यहां पर आ जाते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो जितना भी आप जो है वीडियो को डिलीट किये हो आज से साथ दिन पहले वो सारे के सारे वीडियो और फोटोज भी यहां पर आ जाते हैं वीडियो तो दोस्तों आप यहां से रिस्टोर करी ही सकते हो लेकिन फोटो को भी आप यहां से वापस पा सकते हो लेकिन हम इस वीडियो में वीडियो को रिकवर करने की यानि दुबारा से वापस लाने की बात कर रहे हैं तो हम वीडियो पर ही बात करते हैं तो बात करते हैं यहां पर किसी भी वीडियो को अगर आप दुबारा से वापस लाना चाहते हैं तो कैसे लाओगे यह सारे के सारे मैंने वीडियो रिकॉड करते समय यह वीडियो मेरे जो है रिकॉड किये थे को मैंने फौन से डिलीटकर दी हैं और यहां पर यह आ करके सेव हो चुके हैं महां लीजे किसी वीडियो को मुझे वापस से रिकवर करना है तो यहां पर देख लिखे कटो टीन वीडियो हैं में इस में इसめं से कोई एक videos को जो है रिकवर Lac基 दिखाता हूँ यहां पर नीचे की साइड में देखोगे यहां पर restore का बटन है उस पर click करते ही यह देखिए मैं दुबारा से करके दिखाता हूँ यह देखिए restore का बटन है इस पर मैं click करूँगा तो यह पूछ रहा है allow तो यहां पर हम इसको allow कर देंगे और just a second एक second नहीं लगा दोस्तों यहां से वो वीडियो गयाप हो गया और मेरी लाइब्रेरी में जा करके वो वीडियो save हो चुका 31 second का वीडियो था मैंने अब यह आपको दिखाया था ठीक है दुबारा से विश्वास नहीं हो रहा है दुबारा से मैं आपको दिखाता हूँ तो देखिए यह play store वाला है इस पर मैं click करता हूँ मैं इसको वापस लाना चाहता हूँ तो मैं इस पर click करूँगा यहां पर देखिए restore का button है मैं इस restore पर click करूँगा और इस तरीके से allow कर दूँगा और यह allow हो चुका है यानि वो वीडियो मेरे phone में वापस आ चुका है तो इस तरीके से आप जो है किसी भी वीडियो को जो ह अपने phone में दुबारा से वापस पा सकती हो जो आज से आपने 60 दिन पहले या कुछ दिन पहले ही डिकर दिया हो सारे के सारे वीडियो आपको यहां पर मिल जाते हैं क्या दोस्तों अभी तक यह trick आपको पता थी अगर हा तो वीडियो के नीचे comment जरूर से करिए वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को like करिए अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करिए और चैनल पर नए होना भाई तो subscribe कर लो यार और अगर आपके में में कोई सवाल है तो जरूर से comment करके पूछो मैं आपको उसका वीडियो बना करके जरू उसे दूंगा मिर भाई धन्यवाद